Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे 2022 फाइनेंशियल ईयर के India के Oil Import Bill के बारे में, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर के मुकाबले में दुगना होके 119 बिलियन यूएस डॉलर रहा है। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई इंडियन गवर्नमेंट क्या स्टेप्स उठा रही है ताकि आने वाले टाइम में जो क्रूड ऑयल का इंपोर्ट बिल है उसको कम किया जा सके। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट अपडेट की, तो जो भारत का Crude Oil import Bill है 2022 फाइनेंशियल ईयर का, यानी कि जो फाइनेंशियल ईयर 31 मार्च 2022 को एंड हुआ है, उसमें पिछले साल के मुकाबले यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021 के मुकाबले में दुगना होके 119 बिलियन यूएस डॉलर रहा है। और इसका मेन रीजन है रशिया और Ukraine का वॉर, जिसकी वजह से जो एनर्जी के प्राइसेस हैं वो दुनिया भर में बहुत तेजी से बढ़े हैं। भारत जो तीसरे नंबर पे दुनिया का importing nation है क्रूड ऑयल का, चाइना और यूएसए के बाद, इन्होंने 119.2 बिलियन यूएस डॉलर पे किए हैं April 2021 से March 2022 के पीरियड में। और अगर हम इसके पिछले फाइनेंशियल ईयर से कंपेयर करें, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2021 में, उसमें हमने सिर्फ 62.2 बिलियन यूएस डॉलर पे किए थे क्रूड ऑयल के इंपोर्ट के लिए। लेकिन पिछला साल एक अबनॉर्मल था, एक तो क्रूड ऑयल की कंजम्पशन कम थी कोविड की रेस्ट्रिक्शंस की वजह से, और दूसरा आपको याद होगा क्रूड ऑयल के प्राइसेस बहुत ज्यादा गिर गए थे एक बार के लिए, तो वो बीस डॉलर दस डॉलर के आसपास भी आ गए थे। इस साल अगर मार्च की बात की जाए तो हमने 13.7 बिलियन यूएस डॉलर तो सिर्फ मार्च में ही पे किया है क्रूड ऑयल को इंपोर्ट कराने के लिए, क्योंकि जो ऑयल के प्राइसेस हैं पिछले 14 साल में सबसे ज्यादा हो चुके थे। और अगर हम मार्च 2021 से इसको कंपेयर करें तो हमने सिर्फ 8.4 बिलियन यूएस डॉलर पे किए थे। जनवरी से ही जो ऑयल के प्राइसेस हैं वो बढ़ने लगे थे और फरवरी में इन्होंने हंड्रेड डॉलर पर बैरल का प्राइस क्रॉस किया था और मार्च के अर्ली में एट्थ मार्च के आसपास तो ये एक बार के लिए 140 डॉलर पर बैरल पे भी पहुँचा था। हालाँकि अभी थोड़ी सी इसमें शांति देखी जा रही है, आज के प्राइस लगभग 104 डॉलर के आसपास चल रहे हैं। और अगर क्वांटिटी की बात की जाए तो भारत ने 212.2 मिलियन टन जो क्रूड ऑयल है वो 2021-22 में इंपोर्ट किया है, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में 196.5 मिलियन टन था, यानी कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में कम था। लेकिन पिछला, जैसा कि हमने डिस्कस किया, एक अबनॉर्मल ईयर था। अगर हम प्री पेंडेमिक से बात करें तो 2019-20 में 227 मिलियन टन हमने इंपोर्ट किया था और इसके लिए हमने 101.4 बिलियन यूएस डॉलर पे किए थे, यानी कि 2019-20 से हमने क्वांटिटी में तो कम किया है लेकिन उसके लिए ज्यादा प्राइस पे किया है। और जो इंपोर्टेड क्रूड ऑयल होता है उसको कई वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स जैसे कि पेट्रोल, डीजल वगैरह में कन्वर्ट किया जाता है भारत की रिफाइनरीज में, और उसके बाद ये आगे बेचा जाता है यूजर को।
और भारत की जो 85.5 परसेंट डिपेंडेंस है वो इंपोर्टेड क्रूड ऑयल पे, यानी कि सिर्फ बाकी का 14.5 परसेंट है जो कि हम अपने यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं और बाकी का जो 85.5 परसेंट है वो हम क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं। हालांकि हमारी जो रिफाइनिंग कैपेसिटी है उनके पास सरप्लस है, जो हमारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उसको हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, लेकिन जैसे कि एलपीजी वगैरह है वो कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो कि हम इंपोर्ट करते हैं। अगर हम क्रूड ऑयल के इंपोर्टर की बात करें जिन्होंने जिनसे हमने इंपोर्ट किया है, उसमें सबसे बड़ा हिस्सा इराक का आता है और उसके बाद सऊदी अरब, फिर उसके बाद यूएसए, यूएई और कुवैत जैसे कुछ कंट्रीज आते हैं, नाइजीरिया वगैरह, जिनसे कि हम सबसे ज्यादा क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं। तो आप पिछले अगर 2009-10 का डेटा देखेंगे तो यहाँ पे ईरान भी एक बहुत बड़ा कंट्री होता था जिससे हम इंपोर्ट करते थे, लेकिन ये अब सैंक्शन की वजह से हम इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। इसके अलावा जो और कुछ कंट्रीज थे जैसे वेनेजुएला और कुछ और दूसरे कंट्री जो कि हम जिससे इंपोर्ट करते थे, हम इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। और अब अगर बात की जाए पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, यानी कि जो क्रूड ऑयल से हम पेट्रोल, डीजल और जो दूसरे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो भारत भारत में पिछले फाइनेंशियल ईयर यानी कि 2021-22 में 202.7 मिलियन जो टन है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स कंज्यूम किए गए हैं, जो कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में एक सौ चौरानवे पॉइंट तीन मिलियन टन थे। अगेन जो कोविड की रेस्ट्रिक्शन थी, अगर हम प्री पेंडेमिक लेवल से कंपेयर करें तो 214.1 मिलियन थे दो, दो हज़ार उन्नीस बीस में, तो अभी तक हम प्री पेंडेमिक लेवल पे नहीं पहुंचे हैं कंजम्पशन वाइज। और इंपोर्ट की बात की जाए पेट्रोलियम प्रोडक्ट की, तो हमने 40.2 मिलियन टन जिसकी की वैल्यू 24.2 बिलियन यूएसडी थी, इतने के पेट्रोलियम प्रोडक्ट को इंपोर्ट किया था। और वहीं हमने 61.8 मिलियन टन जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है उसको एक्सपोर्ट भी किया था, जिसकी की वैल्यू 42.3 मिलियन, बिलियन थी। क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत बढ़िया रिफाइनरीज हैं, रिलायंस, इंडियन ऑयल, तो इस तरह से हम क्रूड ऑयल लेते हैं, उसको रिफाइन करते हैं और आगे उसको एक्सपोर्ट भी करते हैं। इसके अलावा अगर India की एलएनजी की कंजम्पशन की बात की जाए तो पिछले साल हमने 11.9 बिलियन यूएस डॉलर पे किए हैं एलएनजी के लिए, जो कि पिछले साल 7.9 बिलियन थे और 2019-20 में 9.5 बिलियन थे, यानी कि ये इस साल में हमने सबसे ज्यादा पे किया है प्री पेंडेमिक से भी और अगर पिछले साल से भी कंपेयर करें। और ओवरऑल जो हमारा ऑयल और गैस का इंपोर्ट बिल है एडजस्टिंग फॉर एक्सपोर्ट करने के बाद, यानी कि एक्सपोर्ट के लिए जितना हमें मिला है पैसा और जितना हमने इंपोर्ट के लिए दिया है, वो नेट में 113 बिलियन आता है, जो कि पिछले साल में सिर्फ 63.5 बिलियन था और 2019-20 में 92.7 बिलियन था। यानी कि करंट अकाउंट डेफिसिट में ये बहुत बड़ा नंबर है जो कि हमें ऑयल के इंपोर्ट की वजह से पे करना पड़ रहा है।
और पिछले साल जैसा कि 62.2 बिलियन एक एबनॉर्मल ईयर था, क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइसेस कम थे और हमारी पेंडेमिक की वजह से कंजम्पशन भी काफी कम थी। अगर हम दो हज़ार इक्कीस बाईस का ओवरऑल मर्चेंडाइज ट्रेड देखें, यानी कि जिसमें सर्विसेज इंक्लूडेड नहीं है, तो हमने पहली बार 400 बिलियन यूएस डॉलर का आंकड़ा क्रॉस किया है। हमने ओवरऑल 418 बिलियन लगभग पिछले फाइनेंशियल ईयर में एक्सपोर्ट किया है मर्चेंडाइज, जो कि अगर हम पिछले साल से कंपेयर करें तो 300 बिलियन भी नहीं था और अप्रैल 19 से दो, 2020 के बीच में भी 313 बिलियन था। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट में हमने अच्छा किया है, लेकिन वहीं इंपोर्ट में आ, काफी खराब किया है। पिछले साल हमने 394 बिलियन के इंपोर्ट किए थे और उससे पहले 475 बिलियन के, और अब वो बढ़ के 610 बिलियन हो गए हैं। तो ओवरऑल जो हमारा डेफिसिट है मर्चेंडाइज का करंट अकाउंट जो डेफिसिट है 192 बिलियन रहा है, जो कि पिछले साल के मुकाबले 87 परसेंट बढ़ा है और 2019-20 के मुकाबले 19 परसेंट बढ़ा है। हालांकि अगर इसमें सर्विसेज में सर्विसेज को अगर ऐड कर दिया जाए, ये फरवरी 2022 तक का डेटा है, तो सर्विसेज में हम करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं है, हमारे पास सरप्लस है। तो उसको मिला करके फरवरी तक हमारा जो ट्रेड बैलेंस था वो 81.24 बिलियन था। और अब अगर बात की जाए कि जो क्रूड ऑयल का बिल बढ़ा है उसकी वजह से हमारे को क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो उससे डेफिनेटली हमारे जो मैक्रो इकोनॉमिक पैरामीटर्स हैं वो हिल जाएंगे। हमने जब बजट बनाया था इस साल का, तब 80 से 87 डॉलर तक क्रूड ऑयल का प्राइस था। I am sure कि वो कैलकुलेशन में यूज किया गया होगा, और अब 100 डॉलर से ऊपर होने की वजह से ये हमारे जो बजट को इम्पैक्ट करेगा, शायद रिविजिट करना पड़े, और उसके अलावा हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है वो भी बढ़ सकता है। और इसके अलावा जो भारत की एक तो प्राइस बढ़ा है क्रूड ऑयल का, दूसरा है कि हमारी जो डिपेंडेंस है इंपोर्टेड ऑयल पे वो भी बढ़ी है, क्योंकि हमने जो प्रोडक्शन है, हमारी जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन है ऑयल की वो कम हुई है। 2019-20 में 32.2 मिलियन टन हम क्रूड ऑयल प्रोड्यूस करते थे, जो कि पिछले साल 30.5 मिलियन टन रह गया था, और इस साल तो और भी कम होके 29.7 मिलियन टन रह गया है। तो इस वजह से जो हमारा 85 परसेंट का इंपोर्ट करते थे हम ऑयल 2019-20 में, जो कि पिछले साल थोड़ा सा घटा था, 84.4 रह गया था, फिर दोबारा से बढ़ के 85.5 परसेंट हो गया, यानी कि हम सिर्फ 14.5 परसेंट का जो क्रूड ऑयल है वो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, बाकी इंपोर्ट करना पड़ रहा है। और अगर हमारे टॉप इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स की बात की जाए कि भारत क्या-क्या इंपोर्ट करता है और एक्सपोर्ट करता है, तो हमारे जो इंपोर्ट होते हैं उसमें डेफिनेटली पेट्रोलियम, क्रूड और प्रोडक्ट्स होते हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक गुड्स हम इंपोर्ट करते हैं, फिर गोल्ड हम बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, ये फरवरी का डेटा है। Machinery, electrical and non electrical, उसके बाद pearl, precious and semi precious stone, ये कुछ आइटम्स है जो कि हम इंपोर्ट करते हैं। और अगर एक्सपोर्ट की बात की जाए तो engineering goods, iron and steel ज़्यादातर इसमें हम से बनी हुई चीजों को हम एक्सपोर्ट करते हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हम एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि जो कच्चा क्रूड ऑयल आता है उसको रिफाइनरी में रिफाइन करके उसके जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट बनते हैं वो काफी ज्यादा एक्सपोर्ट किए जाते हैं। इसके अलावा जेम्स एंड ज्वेलरी एक्सपोर्ट की जाती है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक केमिकल, और उसके अलावा ड्रग एंड फार्मास्यूटिकल। ये पांच हमारी टॉप जो एक्सपोर्ट आइटम है लेटेस्ट फरवरी के डेटा के हिसाब से हैं। और अब अगर बात की जाए कि भाई ये तो बात हो गई कि जो क्रूड ऑयल का बिल बढ़ रहा है उसका क्या इम्पैक्ट होगा, अब हम कर क्या सकते हैं इसको कम करने के लिए। तो गवर्नमेंट बहुत सारे मेजर्स ले रही है ताकि जो इम्पोर्ट है क्रूड ऑयल का उसको कम किया जा सके, जैसे कि नेचुरल गैस का यूज बढ़ाया जा सके, चाहे वो डायरेक्ट फ्यूल के लिए हो या जहां पे भी फ्यूल को रॉ मटेरियल की तरह यूज किया जाता है। हमारा जो नेचुरल गैस का ओवरऑल जो एनर्जी में एलोकेशन है वो 15% तक गवर्नमेंट करना चाहती है, जो कि अभी लगभग 6 से 7% के बीच में है। इसके अलावा जो रिन्यूएबल सोर्सेज हैं या ऑल्टरनेट फ्यूल्स हैं like ethanol, second generation ethanol और कंप्रेस्ड बायोगैस और बायोडीजल, उनको प्रमोट किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। और जो जो नेचुरल गैस सोर्सेज है उसको यूज करना या सोलर पावर को यूज करना ही हमारे लिए एक उम्मीद हो सकती है क्रूड ऑयल के इंपोर्ट बिल को कम करने के लिए। एक तो ये बिलियन डॉलर्स हमारे बचाएगा, दूसरा जो हमारे को दुनिया भर में जो एनर्जी प्राइस के शॉक्स लगते हैं, कुछ भी जैसे वॉर हो गया है, कोई मिडिल ईस्ट में इंस्टेबिलिटी हो गई, तो उसकी वजह से भी हम बच सकते हैं अगर हम नेचुरल गैस पे कन्वर्ट हो जाएं। एक एस्टिमेट के हिसाब से बताया जाता है कि अगर 10% भी हम लिक्विड फ्यूल को गैस से रिप्लेस कर ले तो हमारा लगभग 3 बिलियन डॉलर हर साल हम इंपोर्ट बिल में बचा सकते हैं। इसके अलावा जो गोइंग इलेक्ट्रिक यानी कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे ट्रांजिशन है वो हमारा जो डिपेंडेंस है क्रूड ऑयल पे वो कम करेगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि कितनी तेजी से हम इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ मूव कर पाते हैं। और ओवरऑल जो हमारी रिफाइनरीज हैं उसको भी इम्प्रूव करने की कोशिश की जा रही है ताकि जो प्रोडक्शन है ऑयल और नेचुरल गैस की उसको बढ़ाई जा सके। इसके लिए काफ़ी सारी पॉलिसीज लाई जा रही हैं, तो देखना होगा कि आने वाले टाइम में अगर इसका कुछ इम्पैक्ट होता है, अदरवाइज तब तक तो इम्पोर्ट बिल हमारे को तंग करता रहेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.